Takbeer tashreeq kya hoti hai aur ye kab kab padhi jaati hai aur zill hijjah ke mahine mein yaani Eid Qurban mein ye kab se kab tak padhni wajib hai aur kitni baar padhni chahiye aur ise padhne ka sahi talaffuz kya hai. Bahut se musalman अल्हम्दुलिल्लाह ये तकबीरात जानते तो हैं, इसके बावजूद भी ज़्यादातर इन तकबीरात की सही तलफ़्फ़ुज़ यानी सही प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पाते। इसके लफ्ज़ की अदायगी करने में अक्सर हम मुसलमान गलतियां कर जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो पढ़ना लिखना नहीं जानते, वो इन तकबीरात को किसी से सुनकर सीखते हैं, जहां गलती होने के अमकान ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन इस video को देखने और सुनने के बाद आपको takbeer tashreeq सही सही पढ़ना आ जाएगा इंशाअल्लाह। और मैं इस तकबीरात का urdu Tarjuma भी बताने वाला हूँ। तो देखिए, आपके स्क्रीन पे जो तकबीरात नज़र आ रहे हैं इसी को takbeer tashreeq कहते हैं, जिसे ख़ासकर ईद उल फ़ित्र और eid ul adha के मौके पे कसरत से पढ़ी जाती है, जिसका हर मुसलमान मर्द औरत पर पढ़ना वाजिब है। तो अब आइए, ये जो तकबीरें लिखी है मैं इसे पढ़ता हूँ और आप मेरे साथ इसे देखकर समझकर पढ़िए। और जिन हजरात को पढ़ना नहीं आता वो मेरे ज़ुबान से होने वाले कलमात को ध्यान से सुने। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। आपने शायद नोटिस किया हो कि इन पूरे तकबीरात में अल्लाहु अकबर के जो कलमात मैंने चार बार पढ़े वो चारों ही अल्लाहु अकबर ना होकर तीसरी बार जो है वो वल्लाहु अकबर है। वल्लाह, वल्लाहु अकबर, यानी अलिफ से ना होकर ये लफ्ज़ वाव से है। आपकी आसानी के लिए और जो हमारे भाई अरबी पढ़ना नहीं जानते उनके लिए मैंने यहाँ हिंदी में भी एक तकबीरात लिखे हैं, इसे भी आप देख कर समझ लें। दूसरी गलती इन तकबीरात को पढ़ते वक्त ज़्यादातर मुसलमान ये करते हैं कि तकबीरात में दोनों ही जगह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर के बाद वा लगा देते हैं। देखिए इस तरह, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वला इलाहा इल्लल्लाह, जबकि ये पूरी तरह गलत है। कुरान की आयत हो या तकबीरात, समझ कर पढ़ना चाहिए, वरना मतलब बदल जाता है, जो किसी भी हाल में जायज़ नहीं है। इस तकबीरात की urdu माना ये है: अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह के लिए ही तमाम तारीफ़ें हैं।
तो इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि अब ये तकबीरात आप सही सही समझ गए होंगे। अब ये समझ लें कि इसे पढ़ना कब से कब तक है। वैसे तो इस तकबीरात को आप कभी भी चलते फिरते काम करते हुए भी मन में हल्की आवाज़ में पढ़ने का मामूल बना सकते हैं, नेकियां ही नेकियां हैं। सहाबा इकराम इस तकबीरात को कसरत से पढ़ा करते थे। आप इसे हमेशा पढ़ने की आदत डाल लें तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना कोई गुनाह नहीं है। लेकिन बिलखुसूस ये नौ zill hijja की फ़ज्र की नमाज से लेकर तेरह zill hijja की असर नमाज तक पढ़ना वाजिब है। नौ zill hijja यानी जिस दिन हम बकरीद की नमाज अदा करते हैं उससे एक दिन कबल यानी एक दिन पहले से नौ की फ़ज्र नमाज से तेरह zill hijja की असर तक यानी चार दिन हर वो फ़र्ज़ नमाज जो जमात मुस्तहब्बा के साथ अदा की गई हो, यानी जो बाकायदा मस्जिद के इमाम के पीछे बाजमात नमाज पढ़ी गई हो, उस नमाज के पढ़ लेने यानी सलाम फेरने के बाद थोड़ी बुलंद आवाज़ के साथ एक बार पढ़ना वाजिब यानी ज़रूरी है और तीन बार पढ़ना अफजल है। अगर आप अकेले नमाज पढ़ रहे हों तो भी ये तकबीरात आप हर फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ सकते हैं, लेकिन अफजल है कि बाजमात पढ़ें। मर्द हजरात बुलंद आवाज़ से पढ़ें और ख़वातीन आहिस्ता। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये तकबीरात और takbeer tashreeq के पूरे मसले की सही तलफ़्फ़ुज़ की जानकारी हो गई होगी। वीडियो आपको कैसी लगी कम से कम एक कमेंट करके हमें बताने की ज़हमत ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में इंशाअल्लाह। तब तक रखें अपना ख्याल, खुश रहें, औरों को भी खुश रखें। अल्लाह हाफिज़।